जय हिंद साथियों, नमस्कार। आज हम 2nd grade 2018 का जो क्वेश्चन पेपर है उसको सॉल्व करेंगे। तो साथियों चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो इस प्रश्न पत्र में जैसे ये दिखा रखा है, इसमें पहला क्वेश्चन है, अबुल फजल ने किस दुर्ग के बारे में लिखा कि यह इतनी ऊंचाई पर स्थित है कि नीचे से ऊपर की ओर देखने पर सिर से पगड़ी नीचे गिर जाती है। यानी अबुल फजल ने कहा था कि ऐसा कौन सा दुर्ग है जिसको देखने पर जो पगड़ी है सर की वो नीचे गिर जाती है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा 2 नंबर, ये 2 नंबर राइट ऑप्शन हो जाएगा, कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में कहा था। फिर आगे इसमें दूसरा क्वेश्चन है, 25 मार्च 1948 को गठित राजस्थान संघ में निम्नलिखित देशी रियासतों का कौन सा समूह सम्मिलित नहीं था? तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा दूसरे का 3 नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़, ये शामिल नहीं था। फिर आगे इसमें तीसरा क्वेश्चन है, अकबर के विरुद्ध चित्तौड़गढ़ आक्रमण पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ ईस्वी सन के समय कौन से लोक देवता युद्ध करते हुए मारे गए? तो तीसरे क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा 4 नंबर, वीर कल्लाजी। क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर 4 है, सम सभा की स्थापना किसने की? तो इस चौथे क्वेश्चन का राइट ऑप्शन चार चार नंबर हो जाएगा गोविंद गिरी ने। फिर इसमें 5 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो सुमेलित करना है, शरीर के अंग है एक तरफ, दूसरा है आभूषण। तो इस पांचवें ऑप्शन का जो पांचवें क्वेश्चन के जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएंगे 4 नंबर, ये हो जाएगा। तो इसमें देखो ए में 4 नंबर यानी सिर है वो मेमंद सिर में पहनी जाती है, ठीक है। बी में 3 दिखा रखा है तो गले में क्या हंसली पहनी जाती है, हंसली जो आभूषण है वो पहना जाता है। फिर इसमें सी में 1 है यानी कमर में कणकती, वो या कणकती या करदनी कह सकते हैं, वो पहनी जाती है। फिर इसमें डी में जो शेष बच गया दूसरा रिमझोल, रमझोल भी होता है, ये रिमझोल दोनों ही ऑप्शन में आते हैं, तो ये दूसरा हो जाएगा। तो इस प्रकार ये पांचवें का चौथा ऑप्शन राइट हो जाएगा। साथियों छठा क्वेश्चन देखते हैं, अकबर ने सर्वोच्च मनसब सात हजारी किस राजपूत शासक को दिया था? तो छठे ऑप्शन का छठे क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा 3 नंबर, राजा मानसिंह को। क्वेश्चन 7 नंबर है, रूठी रानी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा 1 नंबर, उमादे। क्वेश्चन नंबर 8, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो सुमेलित करना है तो ये कुछ शाखाएं ये है जैसे सिंहथल है, इसमें आठवें में हो जाएगा दो नंबर क्वेश्चन, आठवें का क्वेश्चन नंबर है ये, इसका राइट ऑप्शन दो नंबर हो जाएगा। ए में दो सिंहथल है, ये संत हरिराम दास की स्थान है। फिर इसमें बी में चार रेण है, ये संत दरियाव जी का स्थान है। फिर तीन नंबर में सी में तीन हो जाएगा, खेड़प्पा संत रामदास जी का स्थान है। फिर चार नंबर में डी में एक शाहपुरा में संत रामचरण जी का स्थान है। इस प्रकार से ये संप्रदाय जो राम स्नेही संप्रदाय थे और उनके प्रवर्तक थे। यहाँ पर जैसे मतलब इसमें किस संप्रदाय की किसने यहाँ पे स्थापना की थी। तो इसमें आगे आठ के बाद नौवां क्वेश्चन है, बादशाह का प्रसिद्ध मेला राजस्थान के किस शहर में आयोजित होता है? तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन ब्यावर। फिर क्वेश्चन नंबर दस है इसमें, निम्न निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो दसवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन चार नंबर हो जाएगा। तो अब देखो चार नंबर ऑप्शन इसका राइट होता है। तो फिर देखो ए में एक आ जाएगा, हमीर हट है वो चंद्रशेखर के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। फिर इसमें बी में दो है, हमीर महाकाव्य है नयन चंद्र सूरी के द्वारा है। फिर इसमें सी में चार है, कान्हड़दे प्रबंध पद्मनाभ की लिखी हुई पुस्तक है। फिर डी में तीन जो पृथ्वीराज विजय है जैनक के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। फिर आगे क्वेश्चन करते हैं हम ग्यारह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है। जो सही सुमेलित नहीं है वो बताना है। यहाँ एक तरफ पुरातात्विक स्थल है, दूसरी तरफ जिला है। तो इस ग्यारहवें ऑप्शन का जो ग्यारहवां क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है ए एक नंबर ही हो जाएगा, क्योंकि जो कालीबंगा है वो हनुमानगढ़ में है ना कि चूरू में है। और आहड़ उदयपुर में है, बिल्कुल सही है। गणेश्वर सीकर में है, सही है। बैराठा वो जयपुर में है, ये भी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं, छिद्रित मटका जिसमें दीपक जलता है किस नृत्य की विशेषता है? तो बारहवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, यानी घुड़ला नृत्य जो मारवाड़ क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य है, ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह में इनमें से कौन बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित नहीं था? तो तेरहवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन छगनलाल, ये राइट हो जाएगा। ये नहीं था बिजोलिया किसान आंदोलन में। विजय सिंह पथिक था, सीताराम दास भी थे, माणिक्यलाल वर्मा भी थे। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं, कांग्रेस ने किस अधिवेशन में देशी राज्यों में स्वतंत्रता संघर्ष प्रारंभ करना स्वीकार किया? तो चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर, हरिपुरा अधिवेशन जो 1938 में हुआ था।
साथियों आपको बता दें ये जो आंसर की है ये आरपीएससी जो साइट है वहीं से ली गई है और ये एकदम ऑथेंटिक है और ये फाइनली जो क्वेश्चन निकल के आए क्वेश्चन के आंसर माने गए फाइनली उन्हीं के आधार पर ये जो आपको बताया जा रहा है क्वेश्चन का आंसर। फिर आगे इसमें पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के द्वारा किस राजकुमारी के साथ विवाह करने के कारण औरंगजेब उनसे नाराज हो गए? तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर यानी चारुमती। चारुमती से विवाह की बात हुई राज सिंह की, तब औरंगजेब नाराज होने लगे। फिर आगे इसमें सोलह नंबर क्वेश्चन है, कन्नौज पर अधिकार हेतु चले त्रिपक्षीय युद्ध में राजपुताना के किस वंश के शासकों ने भाग लिया? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर गुर्जर प्रतिहार वंश। फिर इसमें आगे सत्रह नंबर क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध में महाराणा संग्राम सिंह की सेना में कौन शामिल नहीं था? तो सत्रह नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर हाकिम खां सूर, ये शामिल नहीं था। फिर इसमें शामिल कौन कौन से थे? खानवा के युद्ध में महाराणा संग्राम से संग्राम सिंह की जो सेना थी उसके पक्ष में कौन शामिल थे? महमूद लोदी था, हसन खां मेवाती था, मालदेव राठौड़ था, लेकिन हाकिम खां सूर नहीं था। क्वेश्चन नंबर अठारह की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग में सही सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर, ये सही सुमेलित नहीं है। द्वारकाधीश का मंदिर है वो कांकरोली है, बिल्कुल सही है। सुंधा माता मंदिर जो जालोर यानी भीनमाल में है, सही है। आई माता मंदिर है बिलाड़ा, ये भी सही है। ज्वाला माता मंदिर ये सही नहीं है, तलवाड़ा। इसमें आगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, विक्रम संवत के अनुसार एक वर्ष में आने वाले निम्नलिखित त्योहारों को क्रम से प्रारंभ से अंत तक जमाएं। तो इसका राइट ऑप्शन बताना है उन्नीस का, वो है एक नंबर ऑप्शन। ये एक नंबर ऑप्शन राइट है, यानी पहले डी आएगा, यानी सबसे पहले गणगौर है ये पहले नंबर पे आएगा। फिर इसमें यानी हम बात कर सकते हैं पहले नंबर पे गणगौर आ रहा है, फिर दूसरे पे सी यानी कृष्ण जन्माष्टमी ये दूसरे पे आ रहा है। फिर इसमें आगे दीपावली गणेश चतुर्थी आ रहा है, फिर ये गणेश चतुर्थी आ रहा है, और जो ये दीपावली है ये चौथे स्थान पे आ रहा है। इस प्रकार से क्रम बन रहा है। आगे क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं, पिछवाई चित्रकला कहाँ की प्रसिद्ध है? तो राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा तीन नंबर नाथ द्वारा, जो राजसमंद में स्थित है। फिर आगे इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किसका जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? तो 21 नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा दो, ऑप्शन नंबर दो पांडिचेरी, ये राइट ऑप्शन हो जाएगा। फिर आगे इसमें बाईस नंबर ऑप्शन, बाईस नंबर क्वेश्चन है, बिलाड़ा बिड़ला सीमेंट वर्क्स अवस्थित है। बिड़ला जो सीमेंट है वो कहाँ अवस्थित है वो वर्कशॉप? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर चित्तौड़गढ़, ये राइट ऑप्शन हो जाएगा। फिर तेरह नंबर जो ते, तेईसवा क्वेश्चन है, राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार बताइए। तो राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार है वो होगा तेईस डिग्री तीन इंच उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री बारह इंच उत्तरी अक्षांश, यानी ऑप्शन नंबर दो राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करते हैं, निम्न निम्नलिखित में से राजस्थान के किन जिलों की सीमा रेखा गुजरात से मिलती है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर। चौबीसवें क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है वो तीन नंबर हो जाएगा। ये तीन नंबर, एक दो और चार, जो गुजरात से जो सीमा मिलती है वो एक दो और चार ये है। प्रतापगढ़ की है वो मध्य प्रदेश से मिलती है, इसलिए इसका नहीं, इसको नहीं गिना जाएगा। सिरोही है, डूंगरपुर है, बांसवाड़ा, इनको गिना जाएगा। आगे हम क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करते हैं, सोम एक सहायक नदी है, तो ये किसकी सहायक नदी है? तो ये माही की सहायक नदी है, तो राइट ऑप्शन इसका दो नंबर हो जाएगा। फिर आगे इसमें क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की थीम क्या थी या थीम का मुद्दा क्या था? तो छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर, ये था मुद्दा प्लास्टिक प्रदूषण को परास्त करना। फिर आगे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से अपना उत्तर चुनिए। तो सत्ताईसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा एक नंबर। इसमें है ए को तीन से मिलाना है, ए को तो तीन से मिलाना है, फिर बी को एक से मिलाना है और सी को चार से मिलाना है और डी को दो से मिलाना है। इस प्रकार हो जाएगा ये। तो जल महल झील है वो जयपुर में स्थित है, पांडुपोल जलप्रपात है वो अलवर में है, लूणकरणसर झील है वो बीकानेर में है, फतेह सागर झील है वो उदयपुर में है। इस प्रकार ये सत्ताईसवें का पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा। फिर आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का बाल लिंगानुपात दर जीरो से छह वर्ष का कितना था? तो अट्ठाईसवें क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा चार नंबर, नौ सौ उन्नीस, नौ सौ उन्नीस। साथियों आगे हम बात करते हैं उनतीसवें क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सा गोवंश का नस्ल नहीं है? तो उनतीसवें में राइट ऑप्शन चार हो जाएगा, बागड़ी, ये गोवंश का नस्ल नहीं है। बाकी मालवी, राठी, कांकरेज ये गोवंश के नस्ल है। फिर आगे इसमें बात करते हैं उनतीस के बाद तीस नंबर की, पवनों की दिशा में विचलन जिसके कारण होता है वह है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीसवें का तीन नंबर, परिभ्रमण। क्वेश्चन नंबर इकतीस की बात करते हैं, नीचे जो सूची एक को सूची दो से सुमेलित करते हुए और नीचे दिए हुए कूट का उपयोग करते हुए सही उत्तर का चुनाव करना है। तो सूची एक और दो का मिलान करना है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा इकतीस का दो नंबर ऑप्शन, ये दो नंबर हो जाएगा। इसमें है तीन चार दो एक, जो पहला है ये तीसरे से मिलेगा, फिर दूसरा है वो चार से मिलेगा, फिर इसमें तीसरा है वो दो से मिलेगा, और फिर ये चौथा है वो एक से मिलेगा। तो इसको हम ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो साथियों इसमें दे रखा है चैलेंजर कटक कहाँ है? दक्षिण अटलांटिक महासागर में है। फिर अल्बा अल्बाट्रोस कार्डिलेरा कहाँ है? तो ये है दक्षिणी प्रशांत महासागर में। फिर तीसरा एजोर द्वीप कहाँ स्थित है? तो उत्तरी अटलांटिक महासागर में। क्यूरिल द्वीप कहाँ स्थित है? उत्तरी प्रशांत महासागर में। तो साथियों हम आगे क्वेश्चन करते हुए बत्तीस नंबर पढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक अंडे एक ठंडे पवन का उदाहरण नहीं है? ठंडी पवन का जो उदाहरण नहीं है वो बताना है बत्तीस नंबर क्वेश्चन में। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, जो जोंडा, ये ठंडी पवन का उदाहरण नहीं है, ये गर्म है। बाकी मिस्ट्रल है, बोरा है, पेम्पेरो है, ये ठंडी मानी है आरपीएससी ने। आगे इसमें क्वेश्चन है तैतीस नंबर, राजस्थान में भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना के अंतर्गत अधिकतम बीमा राशि है। तो इसका राइट ऑप्शन माना है तीन नंबर, तीन लाख रुपए। भामाशाह योजना जो स्वास्थ्य बीमा है उसकी अधिकतम बीमा राशि तीन लाख रुपए मानी है। फिर आगे इसमें क्वेश्चन नंबर चौंतीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार राजस्थान में ग्रामीण महिला साक्षरता दर कितनी है? तो इसका राइट ऑप्शन राइट ऑप्शन है वो आरपीएससी ने माना है चौंतीस में तीन, पैंतालीस पॉइंट आठ, ये इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा पैंतालीस दशमलव आठ प्रतिशत। फिर आगे क्वेश्चन है पैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से राजस्थान के राष्ट्रीय उद्यान है। तो कौन कौन से राष्ट्रीय उद्यान? पैंतीस नंबर क्वेश्चन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, ये दो नंबर हो जाएगा, ए बी और सी तीनों सही है। यानी मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है, केवलादेव घाना पक्षी विहार वो भी राष्ट्रीय उद्यान है। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस, होकाइडो तथा होन्शु विभाजन होता है। तो छत्तीसवें का राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर, सुगारू जलडमरू मध्य, सुगारू जलडमरू मध्य के में होता है विभाजित। फिर आगे इसमें क्वेश्चन नंबर सैंतीस, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान के किस प्रदेश में ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो सैंतीस का राइट ऑप्शन हो जाएगा एक, यानी दक्षिणी प्रदेश, जो दक्षिणतम प्रदेश है उसके बारे में बताया है, वहाँ की ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रेणी का जन्म हर्सिनियन काल में हुआ? तो अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन आरपीएससी ने माना है चार नंबर, अड़तीसवें का चार नंबर ये हो जाएगा यूराल पर्वत श्रेणी। फिर आगे क्वेश्चन उनचालीस नंबर, 2016-17 में किसके साथ भारत का व्यापार घाटा प्रतिशत में सर्वाधिक था? तो उनचालीस का राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, एशिया, एशिया के साथ घाटा सर्वाधिक था। क्वेश्चन नंबर चालीस, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? ये बताना कौन सा सही सुमेलित है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, एक नंबर राइट ऑप्शन हो जाएगा महानदी, जो जिसकी सहायक नदी है हसदो, ठीक है, और बाकी सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस की बात करते हैं, शीत युद्ध में गठबंधन विश्व में अच्छे प्रभाव नहीं लाए, नेहरू का ये कथन है, तो इसका पूर्ण बनाना है। तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस का राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, सैनिक गठबंधन। यानी शीत युद्ध में कौन सा गठबंधन विश्व में अच्छे प्रभाव नहीं लाते या लाए हैं? यह है सैनिक गठबंधन। फिर आगे क्वेश्चन नंबर बयालीस, राजस्थान के निम्नांकित राज्यपालों में से कौन राज्यपाल बनने के पूर्व राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य रहे हैं? तो बयालीसवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा दो number, Raghukul Tilak. Question number तैंतालीस की बात करते हैं, भारत के राष्ट्रपति राष्ट्रपतीय निर्वाचन के लिए नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत करने में संबंध में के संबंध में कौन सा या कौन से कथन सही है? तो तियालीसवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन। तो चार नंबर ऑप्शन में कितने हैं? एक, दो एवं तीन, तीनों ही सही माने। पहला है नाम निर्देशन पत्र पर कम से कम पचास निर्वाचकों के हस्ताक्षर प्रस्तावकों के रूप में और कम से कम पचास निर्वाचकों के हस्ताक्षर समर्थकों समर्थकों के रूप में होंगे, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है किसी अभ्यर्थी को निर्वाचन के लिए तब तक सम्यक रूप से नाम निर्दिष्ट नहीं समझा जाएगा जब तक वह पंद्रह हजार रुपये की राशि निक्षिप्त नहीं करता या कराता है। तीसरा ऑप्शन है जहां कोई अभ्यर्थी एक से अधिक नाम निर्देशन पत्रों द्वारा नाम निर्दिष्ट है वहीं उसे मात्र एक निक्षेप करना होता है। तो क्वेश्चन नंबर हम चौवालीस की बात करेंगे आगे, यह है ई सचिवालय क्या है? तो चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर।
दो नंबर राइट ऑप्शन हो जाएगा। राज्य सरकार की एक परियोजना है ई सचिवालय। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्नांकित में से कौन प्रधानमंत्री के पद पर रहते हुए राज्यसभा में सदन के नेता नहीं रहे? राज्यसभा में सदन के नेता नहीं रहे, तो राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा विश्वनाथ प्रताप सिंह। विश्वनाथ प्रताप सिंह इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस की बात करते हैं दोस्तों, लोकसभा में सरकारी दल का मुख्य सचेतक कौन होता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर, संसदीय कार्य मंत्री। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, निम्नांकित में से किस भारतीय लेखक या विचारक ने विश्व सरकार के विचार का विरोध करते हुए वैश्विक स्तर पर 20 से 25 क्षेत्रीय महासंघ बनाने का विचार प्रस्तुत किया? तो साथियों सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा तीन नंबर, तीन नंबर ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा रजनी कोठारी। क्वेश्चन नंबर आगे बात करते हैं अड़तालीस, मंत्रिपरिषद द्वारा राष्ट्रपति को दी गई सलाह की जांच की जा सकती है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर, यह सलाह जांच के दायरे में नहीं आती है। क्वेश्चन नंबर उनचास की बात करते हैं, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पर जो उनचास नंबर का क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है वो एक नंबर हो जाएगा। तो इसमें देखते हैं एक दो तीन चार क्रम से है कि भैरों सिंह शेखावत है, इसके समय जो राजस्थान का राज्यपाल था वो रघुकुल तिलक था। बरकतुल्ला खान जब मुख्यमंत्री थे तब राज्यपाल सरदार जोगिंदर सिंह थे। फिर इसमें मोहनलाल सुखाड़िया के मुख्यमंत्रित्व काल में जो राज्यपाल है वो डॉक्टर संपूर्णानंद थे। वसुंधरा राजे के मुख्यमंत्रित्व काल में जो राज्यपाल है वो मदन लाल खुराना थे। बिल्कुल सही बात है ये, ठीक है। आगे इसमें बात करते हैं पचास number question, black skin white mask नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, इसका जो लेखक है वो फ्रेज फेनोन है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन की बात करते हैं, भारत के संविधान में महान्यायवादी के पद का विचार किस देश से लिया गया है? तो इक्यावन नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर, ब्रिटेन से। क्वेश्चन नंबर बावन की बात करते हैं, भारत के संविधान के अनुच्छेद चालीस का संबंध है। तो बावन का जो उत्तर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, पंचायती राज, चालीसवें अनुच्छेद में वर्णन है। फिर इसमें आगे तिरपन नंबर का क्वेश्चन है, UNFCCC United Nations Framework Convention on Climate Change कब लागू हुआ था? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे। चौवनवा क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में भारत का कुल कार्यकाल रहा है सितंबर 2018 तक। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन, चौदह वर्ष। फिर आगे इसमें क्वेश्चन है पचपन नंबर, राज्य राज्य मानवाधिकार आयोग के सदस्यों की चयन समिति की अध्यक्षता कौन करता है? तो पचपन नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, मुख्यमंत्री। फिर आगे इसमें क्वेश्चन है छप्पन नंबर, निम्नांकित में से किस लेखक ने यह चिंता व्यक्त की थी कि भारत का राष्ट्रपति संविधान द्वारा प्रदत्त शक्तियों का हस्तगत कर तानाशाह बन सकता है? तो छप्पनवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर, एलन ग्लेडहिल, एलन ग्लेडहिल ने। फिर क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, 1935 के भारत सरकार अधिनियम में पृथक निर्वाचन प्रतिनिधित्व में किन्हें स्थान नहीं दिया गया? तो इसका राइट ऑप्शन सत्तावनवे का हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, पारसी, पारसी को स्थान नहीं दिया गया। फिर इसमें आगे क्वेश्चन है अट्ठावन नंबर, परमाणु अप्रसार संधि को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा कब स्वीकार किया गया? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, जून उन्नीस सौ अड़सठ। फिर आगे इसमें क्वेश्चन की बात करते हैं हम उनसठ नंबर क्वेश्चन। तो उनसठ नंबर क्वेश्चन में है, निम्नांकित में से कौन सी पुस्तक के लेखक डॉक्टर बी आर अंबेडकर नहीं थे या नहीं हैं? ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा उनसठ का एक नंबर, ये विधि पीपुल के लेखक नहीं है। The problems of the rupee पुस्तक अंबेडकर जी के द्वारा लिखी हुई है। पाकिस्तान और the partition of India की पुस्तक भी अंबेडकर जी के द्वारा लिखी हुई है। The Buddha and his Dhamma ये भी पुस्तक अंबेडकर जी के द्वारा लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर साठ की बात करते हैं, निम्नांकित में से कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है? तो नेता और नेता के विचार के बारे में बताना है, तो सही सुमेलित नहीं है वो तो हो जाएगा अपना तीन नंबर का ऑप्शन, राम मनोहर लोहिया का ये है। फिर इसमें जयप्रकाश नारायण है, इनका विचार था संपूर्ण क्रांति, यानी संपूर्ण क्रांति है वो जयप्रकाश नारायण है, इनका मानना था कि जय करेंगे हम संपूर्ण क्रांति करके। फिर दीनदयाल उपाध्याय का मानना था एकात्म मानववाद, दीनदयाल उपाध्याय, इनके पास दिन भी एक ही था तो एकात्म मानववाद। फिर आगे चौथा है एम एन रॉय, नव मानववाद का विचार प्रस्तुत किया। क्वेश्चन नंबर इकसठ की बात करेंगे, निम्नांकित में से कौन सरकार सरकारिया आयोग के सदस्य रहे हैं। तो इकसठ नंबर ऑप्शन जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी शिवारमन, एक नंबर ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करते हैं, व्यक्तिगत रूप से मैं इस बात को कोई महत्व नहीं देता कि इसे आप संघीय संविधान या एकात्मक संविधान अथवा किसी अन्य नाम से पुकारते हैं। अगर संविधान हमारे उद्देश्य को पूरा करता रहे तो नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता। यह कथन किसका है? तो बासठवां जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तीन नंबर। क्वेश्चन नंबर तिरसठ की बात करें तो इसका क्वेश्चन है, वर्तमान राज्य सरकार 2013 से 2018 में रहे मुख्य सचिवों का सही समूह है बनाइए। तो इसका जो राइट ऑप्शन है तिरसठ का ये हो जाएगा तीन नंबर, राजीव महर्षि और उसके बाद सी एस राजन, फिर अशोक जैन। फिर आगे चौसठ नंबर क्वेश्चन है, एक सौ तेईस समझौता एवं डाइट एक्ट किससे संबंधित है? तो चौसठवें का राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, भारत। जो एक सौ तेईस समझौता है वो भारत और अमेरिका असैनिक परमाणु समझौता है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर। ग्राम सभा के सदस्य कौन होते हैं? जो मतदाता सूची में दर्ज दर्ज ग्राम के सभी निवासी होते हैं। फिर आगे क्वेश्चन है इसमें छियासठ नंबर, अप्रैल 2018 को ग्राम स्वराज अभियान के तहत राजस्थान के कितने गांवों में मिशन इंद्रधनुष टीकाकरण अभियान संचालित किया गया? तो क्वेश्चन नंबर छियासठ का जो राइट ऑप्शन है वो तीन नंबर हो जाएगा, पाँच सौ निन्यानवे मिशन इंद्र इंद्रधनुष टीकाकरण अभियान ये जो है ये पाँच सौ निन्यानवे गाँवों में संचालित किया गया। क्वेश्चन नंबर छियासठ की बात, जो सड़सठ की बात करें, अपूर्वी चंदेला और ओम प्रकाश मिथरवाल का संबंध किस खेल से है? तो सड़सठवें का राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, जो है निशानेबाजी। क्वेश्चन नंबर बात करते हैं अड़सठ की, वैज्ञानिकों को किस जिले से चार दशमलव सात करोड़ वर्ष पुराने जीवाश्म हाल ही में प्राप्त हुए हैं? तो अड़सठ नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर, जैसलमेर। ये जैसलमेर में मिला है अकलवुड वाला जो है ना वो। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, प्रदेश का पहला तीन दिवसीय आर्किड आर्किड फेस्टिवल कहाँ संपन्न हुआ? तो उनहत्तरवें का जो क्वेश्चन का राइट आंसर है वो हो जाएगा तीन नंबर, उदयपुर। क्वेश्चन नंबर सत्तर की बात करें, Mukundra hills Mukundra hills tiger reserve राज्य के किन चार जिलों में फैला होगा? तो सत्तरवें का राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर। साथियों दो नंबर इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, कोटा, बूंदी, चित्तौड़गढ़ और झालावाड़। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर की बात करते हैं, प्रदेश का पहला डिफेंस कैरियर इंस्टीट्यूट कहाँ कहाँ खोला जाएगा? तो इकहत्तरवें का राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, सीकर में खोला जाएगा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने भामाशाह टेक्नो हब का उद्घाटन सत्रह सत्रह सितंबर 2018 को किया। कहाँ किया ये पूछा है बहत्तरवें में, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर, ये इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा जो है जयपुर में। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर की बात करते हैं, हाल ही में राजस्थान के किन जिलों में पोटास के अकूत भंडार मिले हैं? तो तिहत्तरवें का राइट ऑप्शन होगा तीन नंबर, बीकानेर, चूरू, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग ने राज्य के किन दो जिलों में स्वर्ण भंडार होने का अनुमान हाल ही में व्यक्त किया है? तो क्वेश्चन नंबर चौहत्तरवें का राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर, उदयपुर तथा बांसवाड़ा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, सुंदर सिंह गुर्जर का संबंध किस प्रतिस्पर्धा से है? पचहत्तरवें का राइट ऑप्शन हो जाएगा एक number, javelin throw, javelin throw. फिर आगे इसमें क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, निम्न में से कौन सा कथन भारतीय अर्थव्यवस्था के संरचनात्मक परिवर्तनों के संबंध में सत्य नहीं है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा छिहत्तर का चार नंबर ऑप्शन। तो इसके जो सत्य कथन है वो बता दें, वो देख लेते हैं। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में निर्माण क्षेत्र का योगदान बढ़ रहा है, बिल्कुल सही है। सकल राष्ट्रीय उत्पादन में विनिर्माण क्षेत्र का योगदान बढ़ रहा है, ये भी सही है। सकल राष्ट्रीय उत्पादन में कृषि क्षेत्र का सापेक्षिक योगदान घट रहा है, ये भी सही है। तो आगे इसमें क्वेश्चन करते हैं जो सतहत्तर नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से निम्न से किस कारण से सकल राष्ट्रीय उत्पादन हमेशा विशुद्ध राष्ट्रीय उत्पादन से अधिक रहता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन, पूंजी उपभोक्ता भत्ता। फिर आगे अठहत्तरवां क्वेश्चन है, किस किस पंचवर्षीय योजना के दौरान राष्ट्रीय आय की वृद्धि दर न्यूनतम रही? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, तृतीय योजना। फिर आगे क्वेश्चन की बात करते हैं, इसमें उन्यासी सेवेंटी नाइन क्वेश्चन है वो, निम्न में से किस वर्ष में कृषि क्षेत्र की वृद्धि दर ऋणात्मक रही? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा उन्यासी नंबर क्वेश्चन का तीन नंबर, दो हज़ार चौदह पंद्रह में। क्वेश्चन नंबर अस्सी, तेंदुलकर विधि के अनुसार दो हज़ार चार पाँच से दो हज़ार ग्यारह बारह के बीच भारत के निम्न राज्यों में से किस राज्य में निर्धनता अनुपात में सर्वाधिक कमी कराई है? सर्वाधिक कमी बतानी है। तो अस्सी क्वेश्चन है, अस्सी नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर, उड़ीसा, उड़ीसा में करवाई है। फिर आगे इसमें क्वेश्चन है इक्यासी नंबर, सम्मान और प्रतिष्ठा व्यक्ति के लिए अभिप्रेरणा की तरह कार्य करते हैं, ये प्रेरक निम्नलिखित में से किस श्रेणी से संबंधित है? तो इक्यासी जो क्वेश्चन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, सामाजिक। क्वेश्चन नंबर बयासी, व्यक्ति के व्यक्तित्व का अध्ययन करने की वह प्रविधि जिसके द्वारा उसके जीवन शैली, व्यवहार, तौर तरीकों, विचारों और भावनाओं का अवलोकन किया जा सकता है कहलाती है। तो बयासी नंबर जो क्वेश्चन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो, यानी व्यक्ति व्यक्ति का अध्ययन। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, निम्नलिखित में से कौन सी मुख्य प्रक्रिया बंडूरा के सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत अवलोकन अधिगम में सम्मिलित नहीं है? तो तिरासी नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा एक नंबर, अनुभवात्मक अनुभवात्मक। क्वेश्चन नंबर आगे चौरासी, निम्नलिखित में से कौन सा उच्च बुद्धि का संकेत है? तो इस चौरासी नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर। यह समान गलतियों को किसी कार्य के पश्चात पृष्ठ पोषण का अवसर मिलने पर दोबारा नहीं करना। क्वेश्चन नंबर पिचासी, बालक जो अपने विद्यालय में अच्छा कार्य नहीं करते हैं प्रायः अपने अध्यापकों की आलोचना करते हैं, समायोजन की यह यांत्रिकी कहलाती है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर, प्रक्षेपण। क्वेश्चन नंबर छियासी है, एच सेल्डन ने सभी मनुष्यों के शारीरिक आयामों को गोलकाय, मध्यकाय और लंबकाय श्रेणियों में विभक्त किया है। व्यक्तित्व का यह सिद्धांत कहलाता है। तो छियासीवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, ये हो जाएगा प्रारूप सिद्धांत, प्रकार सिद्धांत, प्रकार। ठीक है, आगे क्वेश्चन है सत्यासी नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बालक और प्रौढ़ के संवेगों के बारे में सही नहीं है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा चार नंबर। सत्यासीवें जो क्वेश्चन है उसका चार नंबर हो जाएगा ऑप्शन। प्रौढ़ के संवेग बालक की तुलना में तुरंत जल्दी परिवर्तित होते हैं। क्वेश्चन नंबर आगे है इसमें अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है, टोरेंस के सर्जनात्मक मापन के परीक्षणों में निम्नलिखित में से कौन सा कार्य संबंधित नहीं है? तो अट्ठासीवा जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, ये दो नंबर इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, एक लंबी कविता को याद करना। क्वेश्चन नंबर निवासी है, निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बाल जो शारीरिक विकास की दर है वो सबसे धीमी गति से होती रहती है? तो निवासी का जो क्वेश्चन है वो है राइट ऑप्शन दो नंबर, बाल्यावस्था। क्वेश्चन नंबर आगे है नब्बे नंबर, केटल केटल का संस्कृति मुक्त परीक्षण बुद्धि का एक प्रकार का परीक्षण है। तो नब्बे जो नंबर क्वेश्चन है उसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर। आरपीएससी ने ये माना है तीन नंबर।
ये हो जाएगा अशाब्दिक परीक्षण। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, धीमी गति से सीखने वाले बालकों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान सर्वाधिक उपयुक्त है? तो इसका जो राइट ऑप्शन है इक्यानवे नंबर क्वेश्चन का, ये हो जाएगा चार नंबर। चार नंबर ऑप्शन है, ये राइट हो जाएगा उपचारात्मक शिक्षण। बानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक बालक का एक व्यक्ति के रूप में विकास के बारे में सही है? तो बानवे नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर, ये विकास एक संचय प्रक्रिया है। फिर आगे क्वेश्चन है, एक अध्यापक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का शैक्षिक निहितार्थ है। तो तिरानवे नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, बालकों विद्यार्थियों को समझना, ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, एक कक्षा में विद्यार्थी समूह में एक परियोजना पर मिलकर कार्य करते हैं, यह एक उदाहरण है। तो चौरानवे नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर, सामाजिक निर्मितवादी उपागम का। फिर इसमें आगे क्वेश्चन है पिचानवे नंबर, रोहन बाहुबली की नवीनतम चित्रकथा की पुस्तक पढ़ रहा है क्योंकि वह यह देखने के लिए इंतजार नहीं कर सकता कि बाहुबली और उसके परिवार के साथ क्या घटित हुआ, यह सर्वोत्तम उदाहरण है। तो पिचानवे नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर, केवल आंतरिक अभिप्रेरणा का। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, बुद्धि के त्रितंत्रीय ट्राइआर्किक सिद्धांत के अनुसार बुद्धि विश्लेषण सृजनशील और व्यावहारिक रूप के अंतर्गत आती है। बुद्धि के इस सिद्धांत का विकास किया है। तो छियानवे नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो number, Robert J Sternberg. Question number सत्तानवे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति से संबंधित नहीं है? तो सत्तानवे नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर, यह एक मानवीय विज्ञान है, यह एक मानवीय विज्ञान है। क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे है, कॉलम एक मनोविज्ञान के स्कूल और कॉलम दो मनोवैज्ञानिकों के नाम को सम्मिलित कीजिए। तो अट्ठानवे नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर। तो इसमें बताया एक में सी है, मनोविश्लेषणवाद फ्रायड है यानी सिगमंड फ्रायड। फिर इसमें दो में ए है, व्यवहारवाद वाटसन वाला है, तो ये सी एल एल ये हो जाएगा। फिर तीसरे में डी जो गेस्टाल्ट समग्रता है वह मैक्स वर्दीमर है।
कोफ का है, कोहलर है, ये सब है। निर्मितवादी जो वाइगोत्स्की का है, तो इसमें चौथे में ब निर्मितवादी ये वाइगोत्स्की का है, ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे निन्यानवे की बात करते हैं। विगत अधिगम द्वारा वर्तमान अधिगम का धनात्मक सरलीकरण सुसाध्य, उदाहरण के तौर पर योग द्वारा गुणा में सहायता करना, इस प्रकार का अधिगम स्थानांतरण कहलाता है। तो निन्यानवे नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, अनुक्रमिक स्थानांतरण। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, शतक, सौ नंबर, बालकों के आत्मसंप्रत्यय विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका उपयुक्त नहीं है? तो सौ नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एक, जो उपयुक्त तरीका नहीं है वह है समस्याओं से बचने के लिए सलाह देना, ये गलत है। अब जो उपयुक्त है उनमें तीन आ रहे हैं, ये दूसरा बालकों को निर्णय लेने की स्वतंत्रता प्रदान करना या देना, तीसरा है ऑप्शन व्यवहार के लिए स्पष्ट संदर्शिक पथ स्थापित करना, चौथा है बिना शर्त के स्वीकार्यता और प्रेम को संप्रेषित करना। तो साथियों हमने जो ये क्वेश्चन पेपर है 2018 में ये आया था और इसका हमने जो ये आंसर की है आरपीएससी के द्वारा जो फाइनल आंसर की बनाई गई थी उसके तहत हमने इसका दोबारा से अध्ययन किया है कि प्रत्येक प्रश्न का उत्तर क्या होना है। तो साथियों हम अपने जो यूट्यूब है स्मार्ट क्लासेस 2.0 इस चैनल के माध्यम से आप आगे के जो भी वीडियो है, जो भी सामान्य पेपर है सेकंड ग्रेड के या फर्स्ट ग्रेड के, वो सभी इसमें आप देख पाओगे। तो आपको ये जो वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं इसमें और क्या सुधार किया जा सकता है या और किस प्रकार से आपको हेल्प की जा सकती है। तो इस वीडियो को देखकर आप अपना आकलन भी कर सकते हैं और पीछे जो जो पुराने पेपर है उनको भी रिवाइज कर सकते हैं। तो साथियों मिलते हैं फिर से। जय हिंद, जय भारत।